नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। जैसे कि आप लोग का मैथ्स का एग्ज़ाम अभी कुछ देर पहले आज ही दिया, I mean eighth of March को। आई होप सबका अच्छा गया होगा। पेपर बहुत इजी था, लेकिन थोड़ा टाइम टेकिंग था, लेकिन फिर भी हमको लगता है कि मैक्सिमम स्टूडेंट अच्छा ही मार्क्स लाए होंगे। तो मैं आज आया हूँ आपको ज्योग्राफी के बारे में कुछ बताने के लिए कि ज्योग्राफी का आपको कैसे टाइम मैनेज करना है और किस चैप्टर से कितना आएगा। और आप ऑब्वियसली ज्योग्राफी में अगर आप इस चीज़ को फॉलो करते हैं तो आउट ऑफ एट्टी मतलब मोर देन सेवेंटी मार्क्स आप ला सकते हैं। टोपोशीट है, इंडियन मैप है और कुछ चैप्टर्स है। मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ कि वो क्या क्या है। I C S C geography 2019 history civics paper two, इसमें आपको दो पार्ट्स मिलेंगे, part one and part two. Part one thirty marks का होगा जिसमें दो क्वेश्चन आएंगे, question number one, question number two. Question number one toposheet से रहेगा और इस बार टोपोशीट में forty five divide ten map important है क्योंकि ऑल्टरनेटिव ईयर आता है forty five divide seven next year आया हुआ था, इसलिए इस बार का सबसे इंपॉर्टेंट है फोर्टी फाइव डिवाइड टेन जो कि ट्वेंटी मार्क्स का होगा, टेन क्वेश्चन रहेंगे। और फिर है Indian map, Indian map ten marks का होगा, each will carry one marks. तो इंडियन मैप में हम लोग को पढ़ना क्या क्या है, mountain peak plateau, plains, desert, river, water bodies, passes, latitude and longitude, direction of winds, distribution of minerals, soil distribution types, cities plus states, population, ये पढ़ना है हम लोग को इंडियन मैप में। और पार्ट टू जो कि फिफ्टी मार्क्स का होगा आ, और इसमें नाइन क्वेश्चंस होंगे, उसमें से आपको फाइव अटेम्प्ट करना है। और वो फाइव क्वेश्चंस किस किस चैप्टर से होगा वो इस तरह से है। चैप्टर थ्री क्लाइमेट इंडिया, मैंने I mean question number three climate India से रहेगा, क्वेश्चन नंबर फोर सॉइल रहेगा, question number five natural vegetation, question number six water resources, question number seven minerals in India, and question number eight agriculture, question number nine agro based plus mineral based agriculture, एक साथ मिला के आएगा इसका question. Question number ten transport से रहेगा और question number eleven waste management से। यानी कि आप लोग ये जो नाइन क्वेश्चन है उसमें से फाइव आपको बनाना है, कोई भी फाइव। अब हम लोग देखते हैं कि आखिर हम लोग तैयारी कैसे करना है, क्या ऐसा करना है जिससे हम लोग का मार्क्स मोर देन सेवेंटी आए। तो आप लोग देख सकते हैं कि माउंटेन पीक और प्लेट्यू ये जो इंडियन मैप में हमारा आएगा, सबसे पहले तो आपको टोपोशीट आना चाहिए काउंटर के बारे में, ईस्टिंग लाइन, नॉर्थिंग लाइन, उसके बाद आपका जो ड्रेनेज पैटर्न है, उसके बाद सेटलमेंट है, ये सारा चीज़ को आपको पहले देख लेना होगा टोपोशीट से। आपको वो बनाने के लिए आना चाहिए। और इंडियन मैप तो बहुत ईजी है, आपको सिर्फ प्रैक्टिस करना है। और वो प्रैक्टिस कहाँ से करना है, तो प्रैक्टिस करने के लिए सबसे अच्छा और इजी तरीका जो होगा वो है आपको लास्ट फाइव इयर्स 2018 को छोड़कर 2017, 16, 15, 14 एंड 13 ये कुछ ईयर्स होंगे जो कि आपको टेन ईयर्स से आपको अच्छी तरह से पढ़ाई कर लेना है। उसमें जो क्वेश्चंस है वो रिपीटेड आते हैं। ज्योग्राफी में एक बहुत ही हम बोल सकते हैं कि इजी वे में अगर हमको लर्न करना है तो सबसे इजी वे है कि आप ज्योग्राफी में अगर टेन इयर्स को लास्ट फाइव इयर्स अगर आप कंप्लीट करते हैं तो हमको लगता है कि आपका मार्क्स बहुत ही अच्छा आएगा, क्योंकि टेन इयर्स में क्वेश्चंस रिपीटेड रहते हैं। अब है कि इंडियन मैप में हम लोग को क्या क्या पढ़ना है। माउंटेन पीक में अगर पढ़ना है तो आप देख लीजिए कि 2018 में जो जो चीज़ इंडियन मैप में आ चुका है वो दोबारा नहीं आएगा। यानी कि अब जो इंडियन मैप 2017, 15 और 13 के हैं वो सब में जो जो चीज़ आया है इंडियन मैप में वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उस तरह का क्वेश्चन दोबारा आएगा। अब मैं हम आपको यहाँ दिखा देते हैं कि माउंटेन्स में कौन कौन सा माउंटेन हमारे लिए इम्पोर्टेंट रहता है। तो माउंटेन में इम्पोर्टेंट रहता है Himalayas, Karakoram, Aravalli, Vindhya, Satpura, western and eastern Ghat, Nilgiris, Garo, Khasi, Jaintia, mountain Godwin Austen जिसको केटू के नाम से जानते हैं, mountain Kanchenjunga, Deccan plateau, Chota Nagpur plateau, ये आई मीन माउंटेन पीक और प्लेट्यू में ये सारा चीज़ आपको देखना है। फिर अब प्लेन्स, प्लेन्स में क्या, Gangetic plains and coastal plains, Konkan, Kanara, Malabar, Coromandel and northern Circus, ये सारा प्लेन्स में आएगा। डेजर्ट में सिर्फ डेजर्ट आएगा थार। उसके बाद है अगर हम रिवर्स की बात करें तो काफ़ी सारे रिवर्स के बारे में पढ़ना है और जो 2018 में रिवर आ चुका है दोबारा नहीं आएगा, तो हम लोग इसी रिवर में से चूज कर लेंगे। इंदस, रावी, व्यास, चेनाब, झेलम, सतलुज, गंगा, यमुना, घाघरा, गोमती, गंडक, कोसी, चंबल, बेतवा, सोन, दामोदर, ब्रह्मपुत्र, नर्मदा, ताप्ती, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, तुंगभद्रा। ये जो रिवर्स है ये आप एक इंडियन मैप खरीद लीजिए और या फिर बुक का जो बैक साइड है वहाँ पे प्रैक्टिस के लिए इंडियन मैप होगा, वो सब जगह आप देख लीजिए कि इंडिया का मैप आप उसको आप पॉइंट आउट कर लीजिए कहाँ पे है, तो आपका एग्जाम में नहीं छूटेगा। वाटर बॉडीज़, वाटर बॉडीज़ में gulf of Kutch, Gulf of Khambhat, Gulf of Mannar, Palk Strait, Andaman Sea, Chilka Lake, Wular Lake, ये वाटर बॉडीज में आपको देख कर रखना होगा कौन सा जगह पे आता है। पासेस में हम लोग दो पासेस के बारे में पढ़ेंगे, Karakoram passes and Nathula passes. Latitude and longitude में ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और स्टैंडर्ड मेरिडियन 82 डिग्री एंड 30 30 डिग्री ईस्ट में ये आपका दिखाना है। डायरेक्शन ऑफ विंड्स में साउथ वेस्ट मानसून जो कि आपका अरेबियन सी बे ऑफ बंगाल से रिलेटेड जो भी होगा, और north east monsoon and western disturbance, ये आपको विंड डायरेक्शन दिखाना है मैप में। फिर है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मिनरल्स में आएगा कि ऑयल अगर है, ऑयल का बात अगर करेंगे बॉम्बे हाई दिखाने बोलेगा जो कि ऑफशोर ऑयल फील्ड होगा, डिगबोई होगा offshore oil field, Mumbai high होगा इनशोर, ठीक है, दैट मीन्स सी में। और आयरन के लिए अगर दिखाना है तो सिंहभूम, और कोल के लिए दिखाना रहेगा तो झरिया। अब सॉइल डिस्ट्रीब्यूशन टाइप्स, तो हम लोग मैप में देखते हैं एलुवियल, लेटेराइट, ब्लैक और रेड सॉइल के बारे में हमेशा पूछा जाता है। इसके बाद है सिटीज़। सिटीज़ अगर हम लोग को लोकेट करने के लिए कहा जाएगा वो होगा दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, हैदराबाद, बेंगलुरु, कोच्चि, चंडीगढ़, श्रीनगर, विशाखापट्टनम एंड इलाहाबाद। ये सारा सिटीज़ या स्टेट्स के बारे में बात किया जाता है। पॉपुलेशन, तो पॉपुलेशन दो तरह का होगा, डेंस और स्पार्स। तो पॉपुलेशन कभी कभी पूछता है साउथ इंडिया का डेंस पॉपुलेशन या फिर नॉर्थ इंडिया का, तो या ईस्ट इंडिया का, या वेस्ट, जो इंडिया का वेस्ट पार्ट है उस जगह पे, यानी कि maximum north and south India के बारे में पूछा जाता है कि डेंसली पॉपुलेटेड कौन है और स्पार्सली पॉपुलेटेड। तो आप अगर इस तरह का मैप को अगर अच्छी तरह से देख लें तो टेन मार्क्स तो आपका आएगा ही आएगा। अब है ये जो चैप्टर्स मैंने यहाँ सेलेक्ट किया है या फिर जो आपका सिलेबस में climate, soil, natural vegetation, water resources, mineral in India, agriculture, agro based plus mineral based industry, transport and waste management, इसमें से अगर आप देखें तो अगर आप ये टोटल नाइन चैप्टर में से अगर आप फाइव चैप्टर करते हैं तो ten into five fifty marks आपका आ जाएगा। लेकिन मैं कहता हूँ कि आप बुक से कोई सिक्स चैप्टर को चुन लें, क्योंकि हो सकता है कि जो कभी भी ऐसा भी होता है कि जो फाइव क्वेश्चन हम करके गए उसमें से एक क्वेश्चन ऐसा आ गया जो कि ठीक से आ नहीं रहा है, तो आप मार्क्स लूज कर सकते हैं। अगर हम सिक्स क्वेश्चन करके गए तो एक क्वेश्चन अगर हार्ड भी आ जाए, एक क्वेश्चन अगर समझ भी ना आए, तो भी हम लोग और एक ऑप्शन में मेरा रहेगा। तो एज अकॉर्डिंग टू मी अगर कोई पूछता है कि सर अगर आपको अगर करना रहता तो आप कौन कौन सा चैप्टर करते, तो मैं समझता हूँ कि जो ईजी वे में और अपने से जो आंसर देने लायक जो क्वेश्चन होगा तो वो इसी चैप्टर से होगा। क्लाइमेट, फिर है soil, natural vegetation, water resources, ये फोर चैप्टर से हम करते हैं। और लास्ट के ये दो चैप्टर ट्रांसपोर्ट और वेस्ट मैनेजमेंट, ये दो चैप्टर टोटल मिला के ऊपर से फोर और नीचे का दो। अगर मेरा चॉइस रहता तो ये दोनों करते, क्योंकि इसमें ऐसा है कि इसमें हम लोग खुद से भी आंसर दे सकते हैं, तो ये क्वेश्चंस इजी रहता है। क्लाइमेट में आपको अरेंज निकालना रहता है टेम्परेचर का, आ, उसके बाद एनुअल रेनफॉल, ये सब के बारे में बात किया जाता है। तो आई थिंक कि अगर हम लोग इंडियन मैप को अगर हम लोग अच्छा तरह से देख लें, काउंटर्स को टोपोसिट को 45 डी बाई टेन ही आएगा इस बार, आप नोट डाउन कर लीजिए, क्योंकि पिछले बार डी बाई सेवन आया था। तो इस तरह से अगर हम लोग टाइम मैनेजमेंट की बात करें तो टाइम मैनेजमेंट हम लोग ऐसा कर सकते हैं कि पार्ट वन और पार्ट टू, हमारे पास दो पार्ट्स हैं। तो अगर हम लोग पार्ट वन, मेरे पास टोटल 120 मिनट्स होगा क्योंकि टू आवर्स है तो 120 मिनट्स होगा। तो अगर 120 मिनट्स में से अगर हम पार्ट वन को 50 मिनट्स का टाइम दें और पार्ट टू को अगर हम लोग एक घंटा का भी टाइम दें, 60, मोर देन 60 मिनट हम लोग देंगे, क्योंकि अगर ये 50 मिनट में कंप्लीट होता है तो हमारे पास 120 मिनट, अबाउट 70 मिनट्स का टाइम दे तो मेरा कंप्लीट हो जाएगा ये, क्योंकि हम लोग को बहुत ज़्यादा लेंदी आंसर नहीं देना है, टू द पॉइंट आंसर देना है, क्योंकि ज्योग्राफी में काफ़ी ज़्यादा लेंदी आंसर नहीं देना है, टू द पॉइंट आंसर देना है, पॉइंट वाइज आंसर देना है, मार्क्स आपका अच्छा आएगा। और आई होप कि आपको हेल्प करेगा। और अगर हाँ इंडियन मैप को अगर आप लर्न करना चाहते हैं इंडिया का, तो देख रहे हैं कि आपको याद नहीं हो रहा है कि नदी कौन सा किधर है, तो आप लोग इस तरह से इंडिया का जो मैप होगा, ये इंडियन मैप में क्या कीजिएगा, ठीक है, इस तरह से अगर इंडिया का आप मैप बनाते हैं, इंडिया का मैप को क्या कीजिए आप कि फोर पार्ट्स में डिवाइड कर दीजिए, ठीक है। अब देख लीजिए कि इस पार्ट में कौन कौन नदी है, इस पार्ट में कौन कौन सा है, इस पार्ट में कौन कौन सा है, इस पार्ट में कौन कौन सा है। तो आपको बहुत ईजी तरीका में याद हो जाएगा कि अरे ये तो ये नदी का नाम तो मैंने ऊपर तरफ देखा था, अरे ये नदी का नाम तो मैंने इधर से इधर की ओर आते हुए देखा था, ये नदी का नाम मैंने इधर से इधर आते हुए देखा था। तो आपको बहुत जल्दी याद हो जाएगा कि हाँ कि कहाँ पे कौन सा रिवर है। इंडिया को चार पार्ट में बांट दीजिए, बस अब चारों पार्ट में याद कर लीजिए। ये बहुत ईजी तरीका है आपको रिवर्स के बारे में याद करने का। आई होप कि आप मैक्सिमम जो प्रैक्टिस करेंगे कि वो प्रैक्टिस करेंगे आप टेन ईयर्स से। टेन ईयर्स का मैक्सिमम क्वेश्चन रिपीटेड आता है, तो आप लोग उसको रिपीट करके मैंने क्वेश्चंस को देख सकते हैं, अपना आंसर्स दे सकते हैं। और अगर आपको लगता है कि नहीं मुझे ज्योग्राफी के लिए भी अगर क्वेश्चन पेपर एक बनाना चाहिए प्रैक्टिस के लिए, कि सर आप क्वेश्चन पेपर एक बना दीजिए प्रैक्टिस के लिए ताकि हम लोग चैप्टर वाइज देख लेंगे, तो अगर आप लोग तो कमेंट से कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, अगर ज़रूरत पड़ेगा तो मैं आप लोगों के लिए एक प्रैक्टिस पेपर लेके, एक या दो प्रैक्टिस पेपर बना दूंगा, जिससे प्रैक्टिस करने पर अच्छा मार्क्स आ जाएगा। बाकी all the best guys for geography exam. Thank you.